बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 128 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 128 है अबाउट फाइबर्स। फाइबर्स जिस तरह नाम से ज़ाहिर है, जिस तरह हम आम ज़िंदगी के अंदर थ्रेड यूज़ करते हैं, तो थ्रेड के अंदर कई फाइबर्स होते हैं और वो आपस में वीव हुए होते हैं, तो वो उनको इंटरट्वाइन होने से उनके एक थ्रेड बन रही होती है। तो थ्रेड का एक कंपोनेंट होते हैं फाइबर्स। तो तकरीबन मोर और लेस जो हमारे इस कंप्यूटर के जो फाइबर्स हैं वो भी इसी तरह से ही हैं, वो भी थ्रेड का एक कंपोनेंट है। ठीक है, लफ्ज़ी एतबार से फाइबर जो है वो थ्रेड का एक कंपोनेंट है, लेकिन एक्चुअली या मोर एक्यूरेटली अगर हम कहें तो फाइबर क्या चीज़ है? फाइबर एक एग्जीक्यूशन यूनिट है और वो ऐसा एग्जीक्यूशन यूनिट है जिसको कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो स्केड्यूल नहीं करता। उसको कौन स्केड्यूल करता है? उसको आपकी एप्लीकेशन स्केड्यूल करती है। आपकी एप्लीकेशन ये डिसाइड करती है कि आप कौन सा फाइबर एग्जीक्यूट होगा। तो फाइबर जो है वो हो सकता है थ्रेड का ही एक पार्ट हो या थ्रेड ही हो, और आ, उसकी एग्जीक्यूशन कब होनी है ये कोई आपका स्केड्यूलिंग एल्गोरिदम नहीं डिसाइड कर रहा, ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं डिसाइड कर रहा, या आपकी एप्लीकेशन खुद डिसाइड कर रही है। और इस तरह की स्कीम के कई एडवांटेजेस भी हैं और कई ऐसी स्पेसिफिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस भी हैं जो इस तरह की स्कीम्स यूज़ करती हैं, जिनको हम को रूटीन्स भी कहते हैं। तो फाइबर्स भी उसी एतबार से विंडोज़ के अंदर इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो एक एप्लीकेशन जो है आ, कई फाइबर्स क्रिएट कर सकती है और फाइबर ख़ुद ही ये डिटरमिन करेंगे कि इस वक्त कौन से फाइबर ने एग्जीक्यूट होना है। जाके जैसे हम आगे चल के एक स्कीम देखेंगे, उस स्कीम के तहत ये डिटरमिन किया जाएगा कब कौन से फाइबर ने एग्जीक्यूट करना और वो विद इन the application he determine होगा। फाइबर्स जो है, जिस तरह हमने देखा था थ्रेड्स के लिए, हर थ्रेड के लिए अपना एक स्पेसिफिक कुछ डेटा स्ट्रक्चर होता है, कुछ कंट्रोल स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसके अंदर थ्रेड की अपनी कुछ इन्फॉर्मेशन रखी होती है। इसी तरह फाइबर के साथ भी एसोसिएटेड बहुत ही थोड़ा सा डेटा होता है और वो सिर्फ उसकी अपनी स्टैक होती है। बाकी जो सारे स्ट्रक्चर्स हैं वो थ्रेड के स्ट्रक्चर्स को ही शेयर करता। जो थ्रेड के अंदर टीएलएस बना होता है, जो थ्रेड के अंदर म्यूटेक्सेस जो म्यूचुअल एक्सक्लूजन के लिए स्ट्रक्चर्स यूज़ हो रहे होते हैं, वो सब फाइबर को एक्सेसिबल होते हैं। जो फाइबर को मैनेज करते हैं, यानी कि फाइबर जो क्रिएट होता है वो कहाँ क्रिएट होता है, वो एप्लीकेशन स्पेस के अंदर, यूज़र स्पेस के अंदर क्रिएट होता है और यूज़र स्पेस के अंदर ही रहते हुए उसको पूरे तरीके से मैनेज किया जाता है। उसका कोई भी ऐसा स्ट्रक्चर नहीं है जो कि आउटसाइड the user space है, जो ऑपरेटिंग सिस्टम या कर्नल की स्पेस के अंदर है।
फाइबर्स को एक और भी टर्म दी जाती है जिनको उसको कहा जाता है लाइट वेट थ्रेड्स। तो ये खैर इतनी एक्यूरेट टर्म नहीं है, लेकिन फिर भी ये टर्म यूज़ होती है लाइट वेट थ्रेड्स। थ्रेड्स को जो है क्योंकि स्केजुअल एप्लीकेशन नहीं करती, जबकि फाइबर्स को स्केजुअल जो है एक तरह से एप्लीकेशन कर रही है, तो इस तरह से बिल्कुल एक लाइट वेट थ्रेड की तरह नहीं है, लेकिन ये चीज़ सर्टन है कि ये लाइट वेट होते हैं। फिर एक और फाइबर के अंदर हमें जो चीज़ देखने को मिलती है कि फाइबर जो है वो किसी भी थ्रेड के साथ एसोसिएट किए जा सकते हैं, किसी भी थ्रेड के साथ रन किए जा सकते हैं, के अंदर रन हो सकते हैं, लेकिन एक वक्त में किसी एक ही थ्रेड के साथ वो एसोसिएट होंगे। ये नहीं हो सकता कि एक वक्त में वो मल्टीपल थ्रेड्स के साथ एसोसिएट हो रहे हैं, मल्टीपल थ्रेड्स के अंदर रन हो रहे हैं। नहीं, एक वक्त में वो एक ही थ्रेड के साथ एसोसिएट हो रहे हैं और आगे किसी और इंस्टेंस पे जाके उसको किसी और थ्रेड के साथ भी एसोसिएट किया जा सकता है। अगर आपके पास कोई ऐसा फाइबर है जो कि आप डिफरेंट थ्रेड्स के ऊपर अक्रॉस नंबर ऑफ थ्रेड्स आप जिसको रन करना चाह रहे हैं, तो उसके अंदर भी कुछ केयर करने की ज़रूरत है। उसके अंदर ये केयर करने की ज़रूरत है कि वो कोई थ्रेड स्पेसिफिक डेटा जैसे कि टीएलएस जो है उसको एक्सेस ना करे, क्योंकि अगर उसको एक्सेस करेगा तो एक के अंदर वो डेटा रखेगा, दूसरे के अंदर उसको वो रीड करने की कोशिश करेगा, कॉन्फ्लिक्ट्स आएंगे, रिजल्ट सही नहीं आएगा। तो उसको इस तरीके से लिखा जाए कि थ्रेड स्पेसिफिक डेटा जो है उसको वो ना एक्सेस करे अगर फाइबर ऐसा है जिसने कि अक्रॉस मल्टीपल थ्रेड्स रन होना। फाइबर्स को क्यों इस्तेमाल किया जाता है? फाइबर्स के कई यूजेज हैं। एक फाइबर का ये यूज़ है कि पोर्टेबिलिटी है, जिस तरह आपको बताया कि सर्टेन ऐसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं जो कोर रूटीन्स वगैरह को सपोर्ट करती हैं, तो उधर उनकी जो कोड है उसको पोर्ट करने के लिए या उसी कोड जैसी कोड जनरेट करने के लिए आप फाइबर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरा एक और एडवांटेज ये है कि जिस तरह थ्रेड को वेट स्टेट के अंदर डाल दिया जाता है या ब्लॉक स्टेट के अंदर डाल दिया जाता है, फाइबर वेट या ब्लॉक नहीं होते। अगर फाइबर को नंबर ऑफ़ रिसोर्सेज रिक्वायर्ड हैं तो वो फाइबर जो है वो उन रिसोर्सेज को पूल करता रहेगा और आ, एक फाइबर से दूसरे फाइबर पे स्विचिंग हो जाएगी। यानी कि एक फाइबर को अभी वो रिसोर्सेज सारे अवेलेबल नहीं है, वो उनको देखता रहेगा, रिसोर्सेज का वेट करता रहेगा, उनको पूल करता रहेगा और किसी दूसरे फाइबर के ऊपर एग्जीक्यूशन जो है वो स्विच हो, हो सकेगी, जबकि पहला वाला फाइबर जो है उन रिसोर्सेज को पूल कर रहा है, उनके लिए वेट कर रहा है। तो इस तरह से जो पूरी एग्जीक्यूशन है थ्रेड की वो स्टॉल नहीं होगी। जबकि अदरवाइज थ्रेड्स के अंदर क्या होता है कि जब आप एक रिसोर्स का वेट कर रहे हैं तो पूरी की पूरी थ्रेड की एग्जीक्यूशन जो है वो स्टॉल हो जाती है।
तो फाइबर्स के अंदर हमें ये फ्लेक्सिबिलिटी नज़र आ रही है। आ, वो एक यानी कि part of a thread exist कर रहे हैं और फिर उनको एक थ्रेड से दूसरी थ्रेड के ऊपर भी मूव किया जा सकता है। अगर एक थ्रेड को कोई रिसोर्सेज नहीं अवेलेबल तो उसको थ्रेड को स्टॉल नहीं किया जाएगा, उस पर कोई और दूसरा फाइबर जो है वो रन कर सकता है। तो इस तरह से फाइबर के अंदर कई किस्म की हमें फ्लेक्सिबिलिटीज़ नज़र आ रही हैं और उसके एडवांटेजेस नज़र आते हैं। मोर ओवर फाइबर्स जो हैं उनको प्रीएम्प्टिवली स्केजुअल नहीं किया जाता, यानी कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो फाइबर्स को स्केजुअल नहीं करता। फाइबर्स को स्केजुअल करने के लिए कह लेंगे आपकी यूज़र स्पेस के अंदर एक और डीएलएल होती है, फाइबर्स की डीएल, जो कि उसको स्केजुअल करने के लिए इस्तेमाल करती है। उसको स्केजुलिंग करने के लिए जो भी रिक्वायर्ड एपीआईज़ हैं वो उस डीएलएल के अंदर पड़ी हुई है। तो विंडोज़ फाइबर से अनअवेयर है, विंडोज़ को नहीं पता कि आपकी थ्रेड के अंदर कौन कौन से फाइबर्स रन हो रहे हैं। फाइबर्स जो है वो as a coroutine work कर सकती है, और अगर वो को रूटीन के तौर पे काम कर रही है तो उससे क्या होगा कि स्विचिंग हो सकती है कि एक थ्रेड के अंदर जो एग्जीक्यूशन हो रही है वहाँ से आप दूसरी थ्रेड पे स्विच कर सकते हैं और फिर वापस पहली वाली थ्रेड के ऊपर स्विच कर सकते हैं और वो उसी पॉइंट से उसकी एग्जीक्यूशन जो है वो रिज्यूम होगी। तो इस तरह से स्विचिंग पॉसिबल है बड़े एक एफिशिएंट तरीके से यूजिंग फाइबर्स। जबकि वैसे जो थ्रेडिंग होती है उसके अंदर क्या होता है कि आ, उसके अंदर आपके ऊपर आपके पास ये स्विचिंग के का आपके पास कंट्रोल नहीं होता। जो फाइबर्स के थ्रू जो स्विचिंग का कंट्रोल वो ऑलमोस्ट यूज़र के पास आ जाता है। यूज़र जो है वो जब भी चाहे एक फाइबर से किसी दूसरे फाइबर के ऊपर स्विच कर सकता है। और फिर जो भी मेजर प्लेटफॉर्म्स आजकल यूज़ हो रहे हैं वो फाइबर्स को सपोर्ट करते हैं और वो भी अपनी अपनी जो भी उन्होंने ए पी आईज़ प्रोवाइड की हुई हैं फॉर फाइबर्स, उन ए पी आईज़ के मुख्तलिफ़ किस्म के एडवांटेजेस जो हैं वो क्लेम करते हैं। तो ओवरऑल फाइबर्स क्या करते हैं, फाइबर्स मोर एफिशिएंट यूजेज करेगा ऑफ प्रोसेसर टाइम। थ्रेड जो है ब्लॉक नहीं होगी, स्टॉल नहीं होगी। एक फाइबर अगर रिसोर्सेज पूल कर रहा है तो दूसरा फाइबर जो है वो चलता रहेगा। स्विचिंग जो है आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं, कब स्विच करके एक थ्रेड से दूसरे थ्रेड पे किसी और फाइबर ने एग्जीक्यूट होना है। तो इस तरह का कंट्रोल भी आप फाइबर्स के थ्रू हासिल कर सकते हैं। तो ये न्यूमरस किस्म के एडवांटेजेस हैं जो हमें फाइबर्स के नज़र आ रहे हैं।